मात्र सौ रुपए के शुल्क पर पैतृक जमीनों का बंटवारा किया जाएगा, ऐसा फैसला लिया गया है। और इस विषय में जब हमने पटनाइट्स की राय जानी तो जरा सुनिए कि वो क्या कुछ कहते हैं।
बीते दिनों बिहार प्रदेश के मुखिया नीतीश कुमार की नेतृत्व में बैठक हुई। इस बैठक में कई अहम फैसले लिए गए। इस अहम फैसले में से एक अहम फैसला निकला, सौ रुपया के स्टाम्प पे पैतृक संपत्ति का बंटवारा हो जाएगा। आइए इसी के सिलसिले में यहाँ के कुछ लोगों से जानते हैं कि क्या कुछ ये सरकार की कैसी पहल है, इसके बारे में हमारे साथ एक आदमी जुड़ चुके हैं, आइए इनसे जानते हैं। आप कल अ, सरकार ने यह फैसला लिया कि सौ रुपये में पैतृक संपत्ति का बंटवारा हो जाएगा, इससे सरकार और एक आम जीवन की जिंदगी में क्या कुछ असर पड़ा है बताइए।
हाँ बहुत अच्छा असर पड़ेगा। ये जो है घर में जो बटवट के लिए लड़ाई झगड़ा होता था, अब जो है बहुत ईजी में हो जाएगा। सौ रुपया का स्टाम्प पर जो है बटवट हो जाएगा।
आम लोगों को तो काफ़ी फ़ायदा होगा इस चीज़ से, क्योंकि पहले की बनिस्बत आज के समय में मारपीट और ज़मीन जायदाद के झगड़े काफ़ी ज़्यादा बढ़ गए थे। इसको निपटाने के लिए सरकार ने एक बहुत अच्छा सराहनीय कदम लिया है, जिसमें सौ रुपये का मात्र एक चार्ज रखा गया है सारे लोगों के लिए, जो कि गरीब से गरीब लोग और अमीर लोग सारे लोग इसको अफोर्ड कर सकेंगे। तो ये एक बढ़िया समाज में एक एक बढ़िया नियम है का ये आया है अपने पास।
तो सराहनीय तो है, क्योंकि अपना ही ज़मीन लिखाने के लिए अपने ही भाई को, अगर सपोज़ करो एक कट्ठा ज़मीन है, उसका एम बी आर एक करोड़ रुपया है, तो दस लाख रुपया तो लगता था, अब तो सौ रुपये में होने वाला है।
सौ रुपया में हो जाएगा तो अति उत्तम है ना, इसमें तो बहुत अच्छी बात है।
ये तो बेहतर है ना। अगर ये होता है, अगर ये अगर होता है तो इससे बेहतर, इस, इससे अच्छा हो ही नहीं सकता।
तो होगा ही, निश्चित बेनिफिट होगा। जो लाखों को लाख खर्च होती थी, जो सौ रुपया में हो जाएगी पैतृक संपत्ति का अपना बंटवारा, तो निश्चित है ना।
सबसे बड़ी बात है ना बाबू कि इससे इतना विवाद होता था।
इससे बड़ी खुशी की बात क्या है।
उठाया नीतीश सरकार बहुत बढ़िया कदम उठाए हैं कि सौ रुपया में काम चल जा रहा है, जो कि झगड़ा झंझट का घर बनता था, भाई दूसरे को बांट के नहीं देता था, मुँह जबानी बोल देता था कि दे देंगे, देता नहीं था बाद में। अब उतना ही पैसा में रजिस्ट्री पक्का हो गया तो किसी को कोई कहने का ज़रूरत नहीं है। ये तो बहुत अच्छी बात है।
ये जो हुआ है सौ रुपये में ऐसे रजिस्ट्री है ऐसे आपसी भाई के बंटवारा वाला, ये तो बहुत ही अच्छा चीज़ है ऐसे हुआ है। से पहले ऐसे इसी के चलते लोग रजिस्ट्री नहीं करा पाते थे और बाद में ऐसे विवादित झगड़ा झंझट होता था, बहुत पहले बहुत पैसा लगता था। अभी सौ रुपया में क्या अब ऐसे सभी लोग ऐसे गरीब से गरीब लोग भी अब करा लेंगे, कहीं कोई अब दिक्कत नहीं होगा। ये तो ऐसा अच्छा काम।
अभी तो और लोग एक्टिव हो जाएँगे इसके लिए। पहले जो जॉइंट फैमिली थी, अभी वो सारा बिखर जाने वाला है।
अच्छे के साथ साथ बुरा भी है।
अच्छी पहल है, बहुत ही अच्छा निर्णय है सरकार का और आम लोगों को इससे काफ़ी सुविधा होने वाली है। जो अभी तक क्या होता था कि बंटवारा होने के बाद इसका रजिस्ट्रेशन और बाकी चीज़ें नहीं थी तो उसकी वजह से कुछ क्लियर कट ये नहीं होता था, पेपर वर्क नहीं हो पाता था। अभी इसकी वजह से आम आदमी को काफ़ी सहूलियत होने वाली है, लोग लोगों का जीवन ईजी हो जाएगा। जो विवाद वगैरह का कारण होता था, पारिवारिक विवाद या इसकी वजह से झगड़े होते थे, जान जाने तक जाती थी, वो सब चीज़ें अभी ख़त्म हो जाएंगी।
हाँ, इससे है कि जो सौ रुपये में अगर सौ रुपये में बंटवारा हो जा रहा है इससे इससे पहले के इससे पहले हज़ार रुपये का पेपर में बंटवारा होता था और उससे उससे होता था कि जैसे बंटवारा हुआ एक पेपर बनता था और वो वो और और वो गुम हो जाता था। और गुम हो जाता तो उसको आगे भविष्य भविष्य में अगर किसी प्रकार का यूज़ यूज़ में लाना हो और वो गुम हो जाता तो वो मिलना मुश्किल हो जाता। अब है कि अब है कि वो रजिस्टर्ड हो जाएगा। रजिस्टर्ड हो जाएगा तो ये रजिस्ट्री ऑफिस में वो से वो वो सेफली रहेगा। जब भी ज़रूरत पड़ेगा रजिस्ट्री ऑफिस से हम लोग को आसानी से मिल पाएगा। ये हम लोग को फ़ायदा होगा।
जमीन और उससे जुड़े बंटवारे के लेकर जैसा कि नया संशोधन हुआ है और पैतृक बंटवारे में कि सौ रुपये में अब आसानी से बंटवारा हो जाएगा, इस सिलसिले में हमने पटना के लोगों से बात की है। सारे लोगों ने इस काम को सराहा और कहा कि इससे क्या होता है कि बंटवारे जो है ज़मीनी लड़ाई जो होती थी परिवार के साथ है वो कहीं ना कहीं कम हो जाएगी। इसी बीच में एक महिला ने कह डाला कि ये बात कि इससे अब जो है सौ रुपये के जो स्टाम्प पेपर जो होते थे, जो बंटवारे को लेकर अब इतनी कम शुल्क लग रही है, पहले पाँच परसेंट ज़मीन का शुल्क लगते थे उसमें, तो उस महिला का यही कहना है कि अब जो है सौ रुपये में लोग आसानी से परिवार जो अलग हो जाएंगे। यहाँ पे दो भाइयों का बंटवारा हो जाएगा, दो परिवारों का बंटवारा हो जाएगा, दो प्रेमों का बंटवारा हो जाएगा। तो ये पब्लिक है, यहाँ पे लोग अपनी अपनी राय को रखते हैं, अपनी अपनी बातों को रखते हैं। तो इस सिलसिले में हम लोगों ने पटना के लोगों से जाना। कैमरा पर्सन राजीव रंजन के साथ मैं विशाल चौहान, News One 11 पटना।
को मालूम होगा परसों इस पर कैबिनेट डिसीजन हो चुका है और ये आप सही कहे कि माननीय मुख्यमंत्री के द्वारा यह दिशा निर्देश विभाग को दिया गया था। और इससे पूर्व में मैं बताना चाहूँगा कि जन संवाद और लोक संवाद में बहुत लोगों ने आकर के इसकी शिकायत भी की थी। माननीय मुख्यमंत्री ने बहुत ध्यानपूर्वक इसको सुना था और वो जानते हैं कि ज़मीनी विवाद जो है मूलतया पारिवारिक ज़मीन जो है दादा परदादा के नाम से ज़मीन लोगों का लिखा हुआ है और उसका यदि सही रूप से बंटवारा नहीं होने के कारण से जमाबंदी पंजी अभी भी क्लियर नहीं होता है और ट्रांसफ़र में दिक्कत होती थी, ज़मीन हस्तांतरण में आए दिन विवाद होता था और छोटे-छोटे विवाद के कारण से बहुत बड़ी-बड़ी लड़ाइयाँ होती हो जाती थी। मेरा कहने का तात्पर्य है कि थोड़ी ज़मीन भी रहने के लिए और पारिवारिक विवाद रहने के कारण से बहुत वैमनस्य रहता था और जनजीवन में काफ़ी तनाव रहा करता था।
और आप जैसा जानते होंगे कि कोई भी ज़मीन के हस्तांतरण के लिए यह आवश्यक है कि उसका रजिस्ट्रेशन निश्चित रूप से होना चाहिए। निबंधन के बिना कोई भी हस्तांतरण वैध नहीं माना जाता है। और निबंधन कराने के लिए इंडियन स्टाम्प एक्ट के तहत में निबंधन स्टाम्प स्टाम्प लगाना पड़ता है। जो ज़मीन का वैल्यू होता है उसका परसेंटेज उसमें जाता है स्टाम्प शुल्क में। उसी तरह से रजिस्टर्ड करने के लिए रजिस्ट्रेशन शुल्क भी दो परसेंट उसमें लिया जाता है।